Hello friends, welcome back to my channel. और आज मैं लेके आई हूँ एक ऐसी रेसिपी जो कि झटपट बनती है, पाँच मिनट के अंदर milk powder से बनने वाली है barfi और खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। तो चलिए देख लेते हैं इसको कैसे बनाना है। तो इस milk powder की barfi को बनाने के लिए हम ले रहे हैं यहाँ पे एक कप milk powder, साथ ही मैं ले रही हूँ एक कप डेसिकेटेड कोकोनट। तो इसको मैं एक कप डेसिकेटेड कोकोनट है जो कि घिसा हुआ जो कोकोनट होता है बारूदा कोकोनट का वो। साथ ही हम डालेंगे इसमें आधा कप sugar powder यानी कि बूरा, और साथ ही मैं डालूँगी इसमें थोड़ी सी इलायची का पाउडर। आप इसमें रोज़ का एसेंस भी डाल सकते हैं। साथ ही इसमें मैं डालूँगी एक चम्मच भर के Pista. आप इसमें कोई भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं अपनी पसंद से। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और उसके बाद वन फोर्थ कप ठंडा दूध लेना है और उसी से हमें डो बनाना है। दूध आप ठंडा ही लें, गर्म दूध या नॉर्मल दूध लेंगे तो उससे क्या डो बांधने में परेशानी होगी। तो इस तरीके से डो हम बना लेंगे। ये देखिए डो हमारा तैयार हो चुका है। तो चलिए आगे का करते हैं स्टार्ट प्रोसेस। यहाँ पे मैंने एक प्लेट ले लिया, उसमें थोड़ा सा घी लिया है और प्लेट को ग्रीस कर लूँगी मैं अच्छे से, और बचे हुए घी को मैंने हाथों पर लगा लिया है। अब डो को चिकना कर लेंगे। तो इस तरीके से डो हमारा चिकना हो चुका है। तो इस डो से हम एक रोल बना लेते हैं इस तरीके से, और इस तरीके से एक लोग बना लिया मैंने। और आप इसको किसी भी शेप में, आपको जो अपनी barfi है, मिठाई है, किसी भी शेप में बनानी है उस शेप में दे सकते हैं। मैंने यहाँ पे स्क्वायर शेप में ये रोल किया है। अब मैंने एक फॉइल पेपर ले लिया और इसके अंदर मैं इसको रैप कर दूँगी। तो इसको रैप आपको इस तरीके से करना है कि जो स्क्वायर शेप है वो इसमें मेंटेन रहे। तो इस तरीके से शेप अप करते हुए इसको रोल करना है। तो फॉइल को मैंने अच्छे से रैप कर दिया और इस तरीके से इसको मैं बंद कर दूँगी और उसके बाद मैं इसको 20 मिनट के लिए फ्रीज़र में सेट होने के लिए रख दूँगी। तो मिलते हैं 20 मिनट के बाद। अब 20 मिनट हो चुके हैं और हमारी जो barfi है वो अच्छे से सेट हो चुकी है। अब इसको मैं अनरैप कर देती हूँ फॉइल को। ये देखिए हमारी जो ये barfi है ये अच्छे से सेट हो चुकी है। ये देखिए अब इसको मैं इसको कट करती हूँ नाइफ़ की हेल्प से। तो आप थोड़ा सा नाइफ़ पे थोड़ा सा घी या ऑयल लगा लें और ये देखिए barfi हमारी ईज़िली कट हो जाएगी। और ये देखिए मैंने इसको इस तरीके से कट करके रख लिया है। तो ये बहुत ही टेस्टी barfi बनती है। इस मिठाई को बनाने में मैंने गैस का भी इस्तेमाल नहीं किया। अगर घर में कोई सडनली मेहमान आ जाए तो उसके लिए अगर कुछ मीठा बनाना हो तो ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन होता है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching.